Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे इज़राइल-हमास सीज फायर के बारे में। इज़राइल-हमास युद्ध में दोनों पक्षों के बीच हाल ही में एक समझौता हुआ है। इस समझौते के तहत दोनों पक्षों में बंधकों और कैदियों के आदान प्रदान के अलावा चार दिन के युद्ध विराम पर सहमति हुई है। इस सीज फायर के तहत हमास ने 25 बंधकों को रिहा किया है, जिसमें इजराइल के 13 और थाईलैंड के 12 नागरिक शामिल हैं। कहीं इसे सीज फायर कहा जा रहा है तो कहीं इसे ह्यूमैनिटेरियन पोस्ट कहा जा रहा है। जहां कई विशेषज्ञ इसे केवल एक ट्रूस या समझौता ही करार दे रहे हैं, वहीं कई इसे सीज फायर ही नाम दे रहे हैं। तो ऐसे में सवाल उठता है कि क्या यह समझौता तकनीकी तौर पर सीज फायर ही है और क्या इसके कोई और मायने हैं? अगर है तो यह इन मानकों पर कितना खरा उतरता है और सीज फायर वास्तव में होता क्या है? तो चलिए सबसे पहले देखते हैं सीज फायर क्या होता है। एक युद्ध में सीज फायर ओपन फायर शब्द का विलोम होता है। ओपन फायर का अर्थ होता है मोर्चा खोलना या हमला करना। ऐसे सीज फायर का मतलब होता है हमला रोकना, लेकिन इसका अर्थ एक समझौता होता है जिसमें शांति की प्रक्रिया के तहत हमला रोकने का ऐलान होता है, जिसमें युद्ध में भाग लेने वाले पक्ष सैन्य संघर्ष को खत्म करने की इच्छा जाहिर करते हैं। कानूनी तौर पर सीज फायर की अगर बात करें तो कानूनी तौर पर सीज फायर एक समझौता होता है जहां किसी एक क्षेत्र में सैन्य गतिविधियों को किसी अवधि के लिए रोक देने पर सहमति होती है। इसे एक तरफा भी ऐलान किया जा सकता है और इसे बातचीत के जरिए दोनों पक्षों से निर्धारित भी किया जाता है। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि शाब्दिक परिभाषा के तौर पर इज़राइल-हमास के बीच सीज फायर का समझौता ही हुआ है। इज़राइल-हमास युद्ध में मानवीय विराम का जो पहलू है, आमतौर पर दो पक्षों में सीज फायर के कई कारण होते हैं, जिनका सीधा संबंध दोनों या दोनों में से एक पक्ष के साथ ही होता है। इज़राइल-हमास मामले में एक तीसरा पक्ष गाजा के फिलिस्तीनी नागरिक भी हैं, जिन्हें हमास से अलग पक्ष के रूप में देखा जा रहा है। इन्हीं के लिए मानवीय आधार पर युद्ध विराम की अपील की जा रही थी, जिसे मानवीय विराम या ह्यूमैनिटेरियन पोस्ट कहा जा रहा है। अब अगर अमेरिका का पक्ष देखें तो इस मुद्दे पर अमेरिका का नजरिया गौर करने लायक है। अमेरिका शुरू से ही इस युद्ध में इजराइल के साथ खड़ा है और वह इजराइल की तरह किसी युद्ध विराम के पक्ष में नहीं था। अब चूंकि गाजा में नागरिकों की हालत बहुत अधिक खराब हो चुकी है और युद्ध में मारे जाने और घायलों की संख्या काफी हो गई है, तो उनकी सहायता की खातिर होने वाले विराम पर बातचीत हो रही थी, जिसे ह्यूमैनिटेरियन पोस्ट कहा जा रहा है। युद्ध विराम की अगर परिभाषा की बात की जाए तो इसकी कोई निश्चित परिभाषा नहीं है। संयुक्त राष्ट्र के दस्तावेज के अनुसार सीज फायर, ट्रूस सेसेशन ऑफ हॉस्टिलिटी और कई अन्य शब्द स्थिति और राजनीतिक पृष्ठभूमि के अनुसार उपयोग में लाए जाते हैं। संयुक्त राष्ट्र का साफ कहना है कि सीज फायर की कोई सार्वभौमिक परिभाषा नहीं है। वहीं इसके उद्देश्यों के अनुसार इसमें कई प्रकार के सीज फायर बताए गए हैं, जिनमें ह्यूमैनिटेरियन पोस्ट भी शामिल है। इस पूरे मामले में अहम यह है कि यह समझौता आने वाले समय में समस्या का पूरा हल निकालने में कितना सहायक होगा। चुनौती ये भी है कि क्या यह एक शुरुआत साबित होगा या कुछ दिनों के बाद हालात पहले जैसे ही हो जाएंगे। जानकारों को इस समझौते से बहुत उम्मीद नहीं है, क्योंकि इसके बाद हालात में बदलाव कितना होता है और दोनों पक्ष समाधान की ओर कितना जाते हैं, ये मायने रखता है। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.